आज के सेशन में एक एक्जामपल लेते हैं स्पीच करने के लिए अपने अक्सरसाइज का नॉमली जो है वो डॉक्टर्स, पेरेंट्स और अन्ने अन्ने जो एडवाईजर हैं वो हमें ऐसे एडवाईज करते हैं कि हमें फिजिकली फिट रहने के लिए अक्सरसाइजिंग रखना चीए, हमें डैली अक्सरसाइज करना चीए ओवियसली जो डैली अक्सरसाइज करता है तो निशी रूप से फिजिकली फिट रहता है और फिजिकली फिट रहता है तो वह है बीमारियों से मुक्त रहता है और मैं students को इस example से ये भी aware करूँगा कि वह है अगर physically fit है तो mentally भी अपने आपको healthy बना पाएगा अब देखिए exercise यहाँ पे daily exercise की बात की आप अगर पढ़ाई करते हैं daily पढ़ाई करते हैं रोज अपना study करते हैं तो आपका अभ्यास इतना बढ़ जाएगा कि आप आराम से बहुत अच्छे marks जो है वो एचीव कर पाऊगे ठीक वैसे ही हम एक speech करेंगे ऐसा कि आपको एक ऐसा मंच के मादन से एक भासन देना है कि जो daily exercise है उसका बहुत बड़ा एक importance होता है तो हम इसके importance के लिए question लेकर आएं ये question देखना ये question रखा कि आनन्द is advised by the doctor आनन्द को डॉक्टर ने शला दी to take regular exercises regular exercises के लिए he decides to go to a health club उसे health club जाने उसने health club जाने का निश्चे किया वह निश्चे करता है after few months और कुछ महिने के पश्चाद he feels fit वह है अच्छा मैसूस करता है and finds himself dream और अपने आपको बहुती जोशिला उत्साहित मैसूस करता है write a speech to be delivered आपको एक speech है वो delivered करना है to his friends and colleagues से अपने मित्र दोस्तों को अपने साथियों को एक ऐसा speech delivered करना है on the importance of exercise तो आपको students ये मिला होगा कि यहाँ पर title क्या है importance of exercise है तो importance of exercise ये इसका title बन गया and remaining physically fit write a speech in your answer sheet अपने answer sheet पर एक speech बनाईए in not more than 120 यानि 120 words तो इस तरह से आपको एक speech बनाने के लिए यहाँ पर ये suggest कर रहा है अब आपको यहाँ पर title पता चली गया होगा कि importance of exercise exercise यहाँ पर इसका title रख लेते हैं तो speech बनाने के लिए आपने जानकारी लिए कि article और speech में जो difference चल रहा था वो साथ 3-4 example हमने किये और उनमें आपको अच्छी दरह से मालूम चल गया होगा कि अगर इस पर article बनाएं तो आपको article जो है वो कुरण से start करना होता है और उसमें effect जो हो सामिल करने होते हैं जिसमें एक deep या कोई ऐसा जो है वो line देना होता है और बाकी जो है वो article जो है वो किसी दरह से addressing करने कार ऐसा को जंजट नहीं होता है इसमें क्या होता है speech करने में audience को ध्यान में रख करके जो है वो अपने present state है उनका जो attraction है वो hold रखने के लिए हमें बहुत अच्छे ढंक से बोलना होता है तो यहाँ पे आपको बोलना नहीं बलकि लिखना answer sheet पे की एक भासन कैसे तयार करें तो सबसे पहले क्या ले होगे यहाँ पे आपने title डाल दिया importance importance of exercise यह आपने यहाँ पे क्या कर दिया title डाल दिया कि exercise का जो है वो importance है फिर आपने यहाँ पे क्या किया इस तरह से address किया जैसे यह कह रहा कि किसको आपको deliver करना है तो friends को करना है इसका मतलब निश्य रूप से यह कहीं जो आप एक pattern ले रहे थे respected principal, teachers यह वाला छोड़िए आपको यहाँ पे कहा कि right speech to be delivered friends and colleagues है तो निश्य रूप से यहाँ पे आप ले लीजिए कि आप किसको कहोगे आप अपने friends इसको कहोगे तो आप यहाँ पे जो है वो start कर सकते वैसे कि my dear my dear friends and ऐसे जो आपने अपने साथी जो भी है करमिक जो साथी है तो collect के लिए लिया ऐसे आपने कह दिया do you know या ऐसे आप एक beginning line ऐसे दे दीजिए today I stand before you delivering a speech on on the importance of Delhi exercises तो ऐसे आप यहाँ पे अक्साइजिज की बात करोगे exercise is keep keep us healthy and healthy and feed you know you know before a month before a month I was I was badly badly ill the doctor the doctor advised me advised me to do to Delhi to Delhi to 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 health to a health club and and you see I I feel healthy and fit the daily exercise exercises is give us new energy new energy new energy for Delhi work इस तरह से अपने भासन को अपने speech को आगे बढ़ाते जाहिए आगे अपने paragraph बनाते जाहिए और paragraph बना बना करके आप जो है वह exercise के समंद में ऐसे importance बताते जाहिए कि किस तरह से हमारा blood जो है वह एकदम purify रहता है किस तरह से हमारे जो organs है वह feet रहते है यह सब बते आप इसके मादन से बताते जाहिए जैसे हम Delhi exercises करते हैं तो कितनी सारी बीमारियों से मुक्त रहेंगे और इससे हम mentally भी healthy रहेंगे यानि और all health के लिए ये बहुत जुरूरी है ये सब बताते जाहो तो students इस तरह से आप तीन paragraph जो है वो और बना ले इस Delhi exercise पर देखो कैसे आप तयार कर सकते हैं यहाँ पर हमने लिखा कि जैसा कि ये statement बताया जाता है कि स्वस्त सरीर में स्वस्त मन पाया जाता है जब सरीर स्वस्त है तो उसका मन मैंड मस्तिस्क हो स्वस्त होता है human body is like a machine आप यहाँ पर जिकर कर रहे हो कि human body एक machine की तरह होता है overeating and eating junk food देखिए प्रियात खाने से कहीं ज़्यादा खाना या junk food का खाना only harm our bodies ये केवल हमारे सरीर को नुक्षान देता है इट मेंस ये बात कहें कि ये सब खाने से केवल और केवल हमारे सरीर को नुक्षान होता है हमें किसी परकार का और portion नहीं मिलता आगे कहा eating at a right intervals अभी देखो एक निश्चित अंतराल लेकर के खाना एक right intervals लेकर के हमें खाना is a desirable thing ये सबसी अच्छा होता है देखिए एक साथ ही जितना सारा डाल लिया ये अच्छा नहीं होता है कि दो से दो वक्त खा लिया और उसमें बहुत ज़्यादा खा लिया और रिटिंग कर लिया तो ये हमारे health के लिए अच्छा नहीं होता तो साथ में आपको ये भी बात स्पीच के मादम से जानकारी में मिल रही है और रेगुलर अक्सराइज करेंगे तो हमारी बॉड़ी की मसल्स है वो टॉन अफ होंगी और उन्हें ताकत मिलेगी तो ये रेगुलर अक्सराइज का जो एक benefit है वो इस लाइन में आपने पढ़ा रेगुलर एटी, पंक्चुलिटी, टेकिंग राइट काइंड ओ फूड और रेगुलर अक्सराइज आर देफ फॉर इसेंशियल थिंग्स फॉर मेंटेनिंग ए गुड हैल्थ तो यहाँ पर क्या बात कही कि रेगुलर टी, पंक्चुलिटी और टेकिंग राइट काइंड ओ फूड यानि सही उचित भोजन, पंक्चुलिटी और रेगुलर अक्सराइज ये चार बाते जो है आर देफ फोर थिंग, इसेंशियल थिंग से ये चार आवसक बाते जो हैं वो हमारे अच्छे स्वास्ते को मेंटेन करने का कारिय कर सकती है तो यहाँ पर ये चार काइंड दिए कि आप रेगुलर टी रखेंगे, पंक्चुलिटी रखेंगे और इसी के साथ में एक सही भोजन की उचित मात्रा या सही प्रकार जो आप चुनेंगे और रेगुलर एक्सरसाइज करेंगे तो फोर काइंड या फोर थिंक्षी मेंटेन अवर गुड हैल्थ तो इट इज अवर ड्यूटी इसलिए हिए हमारी ड्यूटी होगी तो कीप दा हुमन मसीन वैल इन ओर एंड गॉइंग इसलिए यह हमारा ड्यूटी है कि हम अपने इस हुमन मसीन को बहुत अच्छी तरह से जो है वो काइम रखेंगे उसे ठीक विवस्तित रखेंगे अब देखिए आगे स्पीच के माद्यम से एक सजेस्ट मिला यहाँ पर यह करा कि वाकिंग फॉर ए फ्यू किलोमेटर्स डेली इस अलसो एक गुड अक्सरसाइज साथ में यह दिया कि डेली आप कुछ किलोमेटर एक या दो किलोमेटर पैदल चलते हैं वाकिंग करते हैं तो वाकिंग फॉर ए फ्यू किलोमेटर्स डेली is also a good exercise ये भी a good exercise की रूम में माना गया है jogging करना, swimming करना, dancing करना या doing light exercises या फिर halki full की जो व्याम करना डेली के जो exercise करना डेली keep the body torn up ये हमारे सारीर को स्वेस्ट और फूर्दिला रखेंगी ton up करेंगी and in good condition और एक अच्छी स्तती में रखेंगी ये सब बातें आप इस speech के मादम से बताइए और लास्ट में यहाँ speech जब भी end कर रहे हो तो thank you all ऐसा आपको बनाना होता है तो students ऐसे हम जो भी जिस मुद्दे पर या जिस एक theme पर जिस ideas पे जिस title पे हमें एक speech लिखना होता है speech बनाना होता है अपने answer sheet पे तो उसे 3-4 paragraph दे करके आप ठीक से design कर सकते हो ओके, thank you